हमने part 1 question 3 का solve कर लिया है 17 वाला बाकी 2 parts आप फुद solve करेंगे 23 and 47 अब next question पर आ जोते हैं हमारा next question है question 4 list the multiples of 7 between 10 and 40 हमने 7 के multiples लिखने हैं किस के दर्मियान 10 और 40 के दर्मियान वाले तो हमारे पास क्या answer आएगा 14, 21 हम 7 का table पढ़ेंगे and then 10 से जो आगे multiple start होंगे वहां से लिखना start करेंगे 14, 21, 28, 35 35 पर हमने stop कर दिया क्योंकि हमें 40 से कम-कम लिखने थे तो आपका question 4 भी solve हो गया question 5 है list all all the multiples list the multiples of 11 less than 50 अब आपने यहां पर 11 का table पढ़के 50 से कम multiples लिखने है 11 के next question है आपका question 6 list all the numbers less than 50 which are multiple of both 2 and 3 अब आपने वो numbers 50 से कम numbers लिखने हैं 2 and 3 के जो multiples हों मतब 2 and 3 के multiples it means कि वो 2 के table में भी आते हों और 3 के table में भी आते हों तो इसका सबसे असान तरीका यह है कि आप इन दोनों number को आपस में multiply कर लें 2 को हमने multiply किया 3 से हमाई पस answer आया 6 अब हम 6 का table पढ़के उसके multiples लिख लेंगे किस से कम 50 से कम तो हमारा आगया 48 तक answer